अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, Class 10th। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारा Class 10th कंप्यूटर का यूनिट नंबर 2 और इसका लेक्चर नंबर 15 है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम, अ, पढ़ेंगे कंकैटिनेशन ऑपरेटर्स के बारे में, assignment operators, assignment statement, operator precedence, type conversion, read data statement, input क्या होती है, उसके बाद इनपुट स्टेटमेंट, आउटपुट क्या होती है और आउटपुट के लिए जो स्टेटमेंट इस्तेमाल की जाती है प्रिंट स्टेटमेंट के बारे में। सबसे पहले कंकैटिनेशन ऑपरेटर है। तो concatenation operator is use to combine two strings. Ji, concatenation operator जो होता है वो दो स्ट्रिंग्स को कंबाइन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पे वर्ड जो स्ट्रिंग, अ, यूज़ हो रहा है, स्ट्रिंग का मतलब ये होता है कि कलेक्शन ऑफ करैक्टर्स। जिस तरीके से, अ, हमारे पास कलेक्शन ऑफ करैक्टर्स में जैसे किसी का नेम है, जैसे नेम उस्मान है, तो इसके अंदर जो करैक्टर्स हैं वो U S M A N, तो ये कम्बिनेशन ऑफ करैक्टर्स है। तो जब एक से ज़्यादा करैक्टर्स मिल जाते हैं तो वो स्ट्रिंग बन जाती है। तो, अ, जो कंकैटिनेशन ऑपरेटर है इसको दो स्ट्रिंग को कंबाइन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब यहाँ पे देखें एक एग्जांपल दी हुई है, जी डब्ल्यू बेसिक का प्रोग्राम बनाया हुआ है। अब लाइन नंबर 10 में एक स्ट्रिंग ली गई है उस्मान और उसको ए में स्टोर कर दिया गया है। लाइन नंबर 20 में दूसरी स्ट्रिंग ली गई है खलील, उसको बी में स्टोर कर दिया गया है। लाइन नंबर 30 में C equal A plus B किया। अब देखें पहली स्ट्रिंग जो है वो ए में स्टोर है, दूसरी स्ट्रिंग जो है वो बी में स्टोर है। इन दोनों को प्लस साइन के साथ हम कंबाइन कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो प्लस ऑपरेटर है वो कंकैटिनेशन ऑपरेटर के तौर पे यूज़ कर रहा, यूज़ हो रहा है, क्योंकि इसके लेफ़्ट और राइट जो ऑपरेंड हैं वो स्ट्रिंग वेरिएबल्स हैं। तो ये प्लस का साइन जो है ये, अ, अर्थमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म करेगा, एडिशन ऑपरेशन परफॉर्म करेगा अगर इसके लेफ़्ट और राइट पे वैल्यूज़ हों या इंटीजर या फ्लोट वेरिएबल्स हों। तो चूँकि प्लस ऑपरेटर प्लस साइन जो है इसके लेफ़्ट और राइट दो स्ट्रिंग को इस्तेमाल किया गया है, तो जब दो स्ट्रिंग के बिटवीन हम प्लस का साइन यूज़ करते हैं तो वो कंकैटिनेशन ऑपरेटर के तौर पे इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे अब जो प्लस का साइन है इन दो स्ट्रिंग को किस तरीके से ऐड करेगा, वो इन दो स्ट्रिंग्स को कंबाइन कर देगा और कंबाइन करके इनको सी में स्टोर कर देगा। अब लाइन नंबर 40 में देखें प्रिंट सी किया हुआ है, तो जब प्रिंट सी होगा तो यहाँ पे जो प्रिंट स्टेटमेंट है ये स्क्रीन के ऊपर किसी भी चीज़ को प्रिंट करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। तो प्रिंट स्टेटमेंट के आगे चूँकि सी लिखा हुआ है, अब देखिए सी के अंदर क्या चीज़ मौजूद है, ए और बी का जो कम्बिनेशन है, मतलब ए और बी के अंदर दो स्ट्रिंग्स थी, उसको प्लस साइन के साथ हमने कंबाइन किया, तो इसका मतलब यह है कि सी के अंदर इन दो स्ट्रिंग्स का की कलेक्शन पड़ी होगी। तो इसकी आउटपुट में देखें नीचे लिखा हुआ है उस्मान खलील, तो इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ही हमने प्रिंट सी किया तो सी के अंदर उस्मान खलील कंबाइन होके आ गई और प्रिंट स्टेटमेंट के ज़रिए उसको प्रिंट कर दिया। तो इस तरीके से दो स्ट्रिंग को कंबाइन करने के लिए कंकैटिनेशन ऑपरेटर का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद है असाइनमेंट ऑपरेटर। असाइनमेंट ऑपरेटर का इस्तेमाल किसी वेरिएबल को वैल्यू असाइन करने के लिए किया जाता है। असाइनमेंट ऑपरेटर जो है वो इक्वल साइन होता है। तो इक्वल साइन अपने राइट साइड पे मौजूद किसी भी वैल्यू को ट्रांसफ़र कर देता है अपने लेफ़्ट साइड पे मौजूद वेरिएबल में। तो सबसे एंड पे देखें एक एग्जांपल लिखी हुई है ए इक्वल टू टेन। तो ए यहाँ पे एक वेरिएबल है, इक्वल साइन जो है यहाँ पे असाइनमेंट ऑपरेटर के तौर पे यूज़ हो रहा है और टेन जो है एक वैल्यू है। तो इक्वल साइन जो कि असाइनमेंट ऑपरेटर है, इसके राइट साइड पे जो वैल्यू है वो ट्रांसफ़र हो जाएगी इसके लेफ़्ट साइड पे मौजूद वेरिएबल में। तो ये असाइनमेंट ऑपरेटर है जो कि किसी भी वेरिएबल को वैल्यू असाइन करने के लिए यूज़ होता है। उसके बाद है असाइनमेंट स्टेटमेंट। तो असाइनमेंट स्टेटमेंट एक ऐसी स्टेटमेंट होती है जिस स्टेटमेंट में किसी भी वेरिएबल को वैल्यू असाइन की जा रही होती है। तो ये जो पूरी स्टेटमेंट है, अभी जो हमने एग्जांपल देखी ए इक्वल टू टेन, तो ये पूरी जो स्टेटमेंट है इसको असाइनमेंट स्टेटमेंट कहेंगे। अब इस स्टेटमेंट के अंदर जो इक्वल साइन है ये असाइनमेंट ऑपरेटर है। उसके बाद है operator precedence. The order in which an expression is evaluated is known as operator precedence. जी, तो जो भी कोई भी एक एक्सप्रेशन है, जैसे अर्थमेटिक एक्सप्रेशन होता है, तो उसके अंदर मुख्तलिफ़ तरह के ऑपरेटर्स इस्तेमाल हो रहे होते हैं, जैसे प्लस ऑपरेटर है, माइनस ऑपरेटर है, ठीक है, डिवीज़न है, मल्टीप्लिकेशन है। तो एक ही एक्सप्रेशन में एक से ज़्यादा जब ऑपरेटर्स आ जाते हैं तो उन ऑपरेटर्स को सॉल्व करने की जो तरतीब होती है कि सबसे पहले कौन सा ऑपरेटर सॉल्व किया जाएगा, उसके बाद कौन सा सॉल्व किया जाएगा, तो इस तरतीब को ऑपरेटर प्रेसिडेंस कहा जाता है। तो मैथ में आपने पढ़ा होगा डिमास रूल के बारे में, तो उसमें क्या था कि मैथ की किसी भी इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए, जो मैथमेटिकल इक्वेशन है उसको सॉल्व करने के लिए एक रूल दिया गया है डिमास, जिसके मुताबिक हम अगर एक स्टेटमेंट में एक से ज़्यादा ऑपरेटर्स आ जाते हैं तो हम इस रूल को फॉलो करते हैं, जिसमें जो है वो सबसे पहले हम डिवीजन को सॉल्व करते हैं, फिर मल्टीप्लिकेशन है, फिर एडिशन है और फिर सब्ट्रैक्शन है। तो एक्चुअली ये ऑपरेटर्स को सॉल्व करने की जो तरतीब है इसको ऑपरेटर प्रेसिडेंस कहा जाता है। इसमें सबसे जो ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, सबसे ज़्यादा प्रॉपर प्रायोरिटी जो है वो डिवीजन को दी गई है, उसके बाद मल्टीप्लिकेशन है, उसके बाद एडिशन है और फिर सब्ट्रैक्शन है। तो एक्चुअली यही जो तरतीब है किसी भी स्टेटमेंट में मुख्तलिफ़ तरह के ऑपरेटर्स को सॉल्व करने की, इसी तरतीब को <clears throat> operator precedence कहा जाता है।
जी स्टूडेंट्स, ये पिक्चर में आपको एक डायग्राम नज़र आ रही है जिसमें एक टेबल बना हुआ है। तो इस टेबल में ऑपरेटर्स दिए हुए हैं ऊपर से नीचे। तो ये ऑपरेटर की जो सॉल्व होने की जो तरतीब है उसको बता रही हैं कि सबसे पहले जो है वो सबसे ऊपर आपको ब्रैकेट नज़र आ रही है, तो सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व होगी। उसके बाद जो है ये पावर साइन आपको नज़र आ रहा है कि उसके बाद जो है वो पावर को सॉल्व किया जाएगा, उसके बाद माइनस है, और इसी तरीके से ऊपर से नीचे जो ऑपरेटर्स हैं ये इनकी सॉल्व करने की तरतीब है कि कौन सा ऑपरेटर पहले सॉल्व होगा, कौन सा जो है वो बाद में सॉल्व होगा। तो ये एक एग्जांपल दी हुई है जिसमें एक मैथमेटिकल स्टेटमेंट है, तो इसमें जो है वो इसको सॉल्व करके बताया हुआ है कि देखें एक ब्रैकेट है और ब्रैकेट के अंदर एक और ब्रैकेट है, तो जो इनर ब्रैकेट है वो सबसे पहले सॉल्व हो रही है। अब इनर ब्रैकेट के अंदर चूँकि दो वैल्यूज़ हैं और एक ही ऑपरेटर है, तो ये अकेला ऑपरेटर सॉल्व हो के उसका आंसर जो है वो थ्री दे रहा है। उसके बाद जो इनर ब्रैकेट है वो सॉल्व हो गई और उसके बाद जो है वो आउटर ब्रैकेट थी वो एक ही ब्रैकेट रह गई। तो इसका मतलब दूसरे स्टेप में सिर्फ हमारे पास एक ही ब्रैकेट है। तो अब इस ब्रैकेट को सॉल्व किया जा रहा है जिसके अंदर 24 डिवाइड बाय 3 है, तो 24 को 3 पे डिवाइड करने के बाद इसका आंसर जो है वो 8 आ रहा है। अब थर्ड स्टेप में देखें हमारे पास तीन वैल्यूज़ हैं और दो ऑपरेटर्स हैं। एक जो है वो मल्टीप्लाई, ये जो स्टेरिक आपको नज़र आ रहा है ये मल्टीप्लाई का साइन होता है, तो स्टेरिक है और प्लस है। तो अब देखें ऑपरेटर प्रेसिडेंस वाला टेबल देखें, उसमें कि सबसे पहले स्टेरिक सॉल्व हो रहा है और उसके बाद जो है वो आपको प्लस का साइन नीचे नज़र आ रहा है। तो इसका मतलब सबसे पहले जो है वो मल्टीप्लाई जो है वो परफॉर्म की जाएगी। तो इसमें देखें थर्ड स्टेप में टेन मल्टीप्लाई एट किया गया है, प्लस को नहीं किया गया, एट प्लस थर्टीन नहीं किया गया क्योंकि प्रायोरिटी जो है वो मल्टीप्लाई किया, तो इसलिए टेन मल्टीप्लाई बाई एट करके उसका आंसर एटी आ गया। अब एटी प्लस टेन चूँकि एक ही ऑपरेटर है तो ये सॉल्व होने के बाद हमारे पास आंसर जो है वो नाइन्टी थ्री आ रहा है। तो इस तरीके से ऑपरेटर को ये जो सॉल्व करने की तरतीब है, इसी तरतीब को ऑपरेटर प्रेसिडेंस कहा जाता है। उसके बाद है type conversion. Type conversion is a process of changing the data type of a value during program execution. Ji, program execution के दौरान जो डाटे की टाइप होती है उसको चेंज करने का जो अमल होता है उसको टाइप कन्वर्जन कहा जाता है। कि हमारे पास अगर एक टाइप का डाटा है हम उसको दूसरी टाइप में चेंज कर सकते हैं। कि जिस तरीके से अगर हमारे पास फ्लोट टाइप का डाटा है तो हम उसकी टाइप चेंज करके उसको इंटीजर बना सकते हैं। तो फ्लोट टाइप में चूँकि हमारे पास पॉइंट्स वाली वैल्यू होती हैं, जैसे टेन पॉइंट फाइव, तो ये हमारे पास एक फ्लोट टाइप की वैल्यू है। जब हम इसको कन्वर्ट करेंगे, इसकी टाइप चेंज करेंगे और इसको इंटीजर में कन्वर्ट करेंगे तो ये इंटीजर में तो कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन इसका जो फ्रैक्शनल पार्ट है पॉइंट के बाद जो फाइव है, पॉइंट फाइव डिस्कार्ड हो जाएगा और अकेला टेन रह जाएगा।
तो इस तरीके से एक जो डाटा टाइप है उसको दूसरी डाटा टाइप में चेंज करना टाइप कन्वर्जन कहलाता है। उसके बाद है रीड डाटा स्टेटमेंट्स। जी, तो ये बेसिकली रीड और डाटा दो स्टेटमेंट्स अलग अलग स्टेटमेंट्स हैं, लेकिन इनका इस्तेमाल हमेशा इकट्ठे होता है। ना अकेली रीड स्टेटमेंट काम करती है और ना ही अकेली डाटा स्टेटमेंट काम करती है। चाहे ये दोनों स्टेटमेंट्स अलग अलग हैं, लेकिन ये दोनों के दोनों कम्बिनेशन के साथ जहाँ भी इस्तेमाल होंगी कम्बिनेशन के साथ इस्तेमाल की जाएंगी। जैसे ये नीचे एग्जांपल दी हुई है, एग्जांपल में देखें लाइन नंबर टेन है रीड एक्स वाई, तो ये एक स्टेटमेंट है रीड स्टेटमेंट, और उसके बाद एक्स कॉमा वाई लिखा हुआ है, और लाइन नंबर ट्वेंटी में है डाटा और उसके बाद टेन कॉमा ट्वेंटी लिखा हुआ है। तो बेसिकली जो रीड स्टेटमेंट है वो रीड करने के लिए इस्तेमाल होती है और डाटा स्टेटमेंट में हम डाटा देते हैं। तो डाटा स्टेटमेंट में देखें दो वैल्यूज़ दी हुई हैं टेन और ट्वेंटी। तो रीड स्टेटमेंट क्या करेगी, डाटा स्टेटमेंट में जो वैल्यूज़ दी हुई हैं उनको रीड कर लेगी। तो रीड स्टेटमेंट के साथ एक्स और वाई दो वेरिएबल्स दिए हुए हैं, तो रीड स्टेटमेंट डाटा स्टेटमेंट में दो वैल्यूज़ को रीड करके अपने साथ मौजूद जो वेरिएबल्स हैं उनके अंदर ट्रांसफ़र कर लेगी। तो रीड स्टेटमेंट जो है वो डाटा स्टेटमेंट से टेन को रीड करके एक्स में स्टोर कर देगी और ट्वेंटी को रीड करके वाई में स्टोर कर देगी। तो it's mean कि रीड स्टेटमेंट जो है वो डाटा को रीड करने के लिए और डाटा स्टेटमेंट जो है वो डाटा देने के लिए इस्तेमाल की जाती है, और ये दोनों हमेशा कम्बिनेशन के साथ इस्तेमाल की जाती हैं। अगर हम अकेली रीड या अकेली डाटा स्टेटमेंट इस्तेमाल करेंगे तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि अगर डाटा अकेली डाटा स्टेटमेंट इस्तेमाल करेंगे तो वो डाटा कहीं यूज़ नहीं होगा, और अगी अगर अकेली रीड स्टेटमेंट इस्तेमाल करेंगे तो रीड स्टेटमेंट के साथ जो वेरिएबल दिए हुए एक्स एक्स और वाई वो वैल्यूज़ कहाँ से गेट करेंगे। तो इसलिए रीड डाटा ये दोनों हमेशा कम्बिनेशन के साथ ही इस्तेमाल की जाती हैं। जी, उसके बाद है input. The data given by the user during program execution is called input. Ji, program execution के दौरान वो डाटा जो हम कंप्यूटर के अंदर इंटर करते हैं उसको इनपुट कहा जाता है। तो इनपुट देने के लिए जी डब्ल्यू बेसिक में एक स्टेटमेंट इस्तेमाल होती है जिसको इनपुट स्टेटमेंट कहा जाता है। ये नीचे इनपुट स्टेटमेंट की डेफिनेशन भी लिखी हुई है। Input statement is use to get input from the user during program execution. तो नीचे एग्जांपल में इनपुट स्टेटमेंट का इस्तेमाल भी बताया हुआ है, जिसमें लाइन नंबर टेन है, उसके बाद इनपुट स्टेटमेंट इस्तेमाल की गई है और डबल कोट्स में इनपुट आ वैल्यू लिखा हुआ है, फिर कॉमा है और फिर ए है। और ये जो डबल कोट्स में लिखा हुआ है इनपुट आ वैल्यू, ये एक मैसेज है जो स्क्रीन के ऊपर आपको डिस्प्ले होगा जब हम प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेंगे। इस मैसेज से हमें पता चलेगा कि हमने क्या करना है, हमने यहाँ पे इनपुट करनी है कोई वैल्यू। तो इनपुट जो है ये हमसे कोई वैल्यू की डिमांड करेगा, किसी वैल्यू की डिमांड करेगा। तो हम जो भी वैल्यू देंगे वो वेरिएबल ए में आके स्टोर हो जाएगी, ठीक है। तो इनपुट स्टेटमेंट का काम क्या होता है कि यूज़र से वैल्यू लेना और उसको किसी वेरिएबल में स्टोर करना, और वो वेरिएबल जो है हमने ए दिया हुआ है तो वैल्यू वेरिएबल ए में स्टोर हो जाएगी। ए की बजाय यहाँ पे हम कोई भी वेरिएबल इस्तेमाल कर सकते हैं, बी, सी, कुछ भी वेरिएबल हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इनपुट स्टेटमेंट जो है वो वेरिएबल के साथ काम करेगी और जो भी वैल्यू देंगे वो वेरिएबल के अंदर स्टोर हो जाएगी, जो इनपुट स्टेटमेंट के लास्ट में हमने लिखा हुआ है। और डबल कोट्स के अंदर जो हमने स्ट्रिंग लिखी है इनपुट आ वैल्यू, ये स्क्रीन के ऊपर मैसेज डिस्प्ले होगा और इस मैसेज से हमें पता चलेगा कि हमने वैल्यू देनी है। उसके बाद है output. The result displayed by the program after processing is called output. जी, पिछली जो है वो स्लाइड में हमने इनपुट और इनपुट स्टेटमेंट के बारे में पढ़ा था कि इनपुट स्टेटमेंट जो है वो यूज़र से वैल्यू लेके कंप्यूटर को देती है। तो कंप्यूटर जब डाटे को प्रोसेस कर लेता है तो प्रोसेस करने के बाद कंप्यूटर जो हमें इंफॉर्मेशन शो करवाता है उसको आउटपुट कहा जाता है। तो आउटपुट डिस्प्ले करवाने के लिए जिस स्टेटमेंट का इस्तेमाल किया जाता है उसको प्रिंट स्टेटमेंट कहा जाता है। प्रिंट स्टेटमेंट का इस्तेमाल भी नीचे दिया हुआ है कि line number ten A equal to ten. तो लाइन नंबर टेन में देखें ए वेरिएबल है, इसको एक वैल्यू असाइन की जा रही है टेन। उसके बाद लाइन नंबर ट्वेंटी है जिसके अंदर प्रिंट स्टेटमेंट का इस्तेमाल किया गया है, डबल कोट्स के अंदर लिखा the answer is equal to. तो ये देखें उसके नीचे रिज़ल्ट है, तो रिज़ल्ट में the answer is equal to as it is print हो गया जो डबल कोट्स में था। ये चीज़ याद रखें, जो भी चीज़ डबल कोट्स में होगी वो एज it is print होगी। तो डबल कोट्स में प्रिंट स्टेटमेंट के बाद डबल कोट्स में the answer is is equal to ये एज it is print हो गया। उसके बाद चूँकि ए लिखा हुआ है तो ए में देखें कौन सी वैल्यू है, इससे ऊपर जो लाइन नंबर टेन था ए में हमने वैल्यू टेन ट्रांसफ़र करवाई थी। तो लाइन नंबर ट्वेंटी में देखें प्रिंट के साथ हमने ए को इस्तेमाल किया हुआ है, तो प्रिंट स्टेटमेंट क्या करेगी, वेरिएबल ए के अंदर जो भी वैल्यू होगी उसको स्क्रीन पर डिस्प्ले कर देगी। तो प्रिंट स्टेटमेंट जब इस पूरी पूरी लाइन को डिस्प्ले करेगी तो आंसर क्या आएगा, सबसे पहले डबल कोट्स को प्रिंट क्या करेगी प्रिंट स्टेटमेंट, तो डबल कोट्स के अंदर क्या लिखा हुआ है, the answer is is equal to, ये प्रिंट हो गया। उसके बाद प्रिंट स्टेटमेंट ए वेरिएबल को प्रिंट करेगी तो ए वेरिएबल के अंदर वैल्यू क्या पड़ी हुई है, टेन, तो ए की जो वैल्यू है वो टेन स्क्रीन के ऊपर प्रिंट हो जाएगी। तो इस तरीके से प्रिंट स्टेटमेंट का इस्तेमाल किया जाता है। तो स्टूडेंट्स यहाँ हमारा जो है वो यूनिट नंबर टू कंप्लीट हो गया। तो इसको पूरे यूनिट को अब जो है वो आपने एक दफ़ा थारोली जो है वो स्टडी करना है, रीड करना है। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी इशू हो किसी टॉपिक के हवाले से, तो व्हाट्सएप के ग्रुप बने हुए हैं, आपने उन व्हाट्सएप ग्रुप्स पे मेरे साथ जो है वो कॉन्टैक्ट में रहना है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट यूनिट में हम, हम जो है वो यूनिट नंबर थ्री स्टार्ट करेंगे। आज के लिए हमारा लेक्चर ख़त्म होता है। अल्लाह हाफिज़।